नमस्कार दोस्तों, मैं संजय चौधरी bubai Tech Chala YouTube channel में आप लोगों को स्वागत है। आज हम म्यूज़िक थ्योरी के बारे में डिस्कस करेंगे और वो भी कॉर्ड्स के ऊपर। जो लोग cakewalk में अपना पैर जमाना चाहते हैं, कुछ सीखना चाहते हैं म्यूज़िक प्रोडक्शन के ऊपर, एक बेहतरीन म्यूज़िक प्रोड्यूसर बनना चाहते हैं, वो लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्प हो जाएगा। और आप लोग सभी जानते हैं ये जो cakewalk DAW है ये बिल्कुल फ्री है, आपको इसके लिए कोई पैसा खर्च करने का ज़रूरत नहीं है। एक अच्छा DAW खरीदने के लिए आपको बहुत पैसा पैसा खर्च करना पड़ता है। मेरा सजेशन है आप cakewalk को एज ए DAW आप इस्तेमाल कीजिए और एक DAW खरीदने के लिए आप जितना पैसा खर्च करने वाले थे उससे, उस पैसे से आप कुछ VST या फिर रिकॉर्डिंग स्टूडियो रिलेटेड कुछ हार्डवेयर खरीद लीजिए। तो चलिए आज हम बात करेंगे म्यूज़िक थ्योरी के ऊपर। किसी भी डॉ में अगर आप Piano Roll में कुछ कॉर्ड्स क्रिएट करना चाहते हैं, कैसे कॉर्ड को बनाया जाता है, कॉर्ड का प्रोग्रेशन क्या होता है, उसी के ऊपर आज हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए कॉर्ड्स को समझने के लिए हम लोग इस पेज में चले आते हैं। आज का जो कॉर्ड है वो हम सी मेजर स्केल से सीखेंगे। सी मेजर स्केल क्यों? बहुत सारा मेजर स्केल है, D E F G, twelve total major scale है, लेकिन सी मेजर स्केल में हम क्यों काम करना चाहेंगे, मतलब सी मेजर स्केल से हम क्यों स्टार्ट कर रहे हैं, ए मेजर स्केल से क्यों नहीं? क्योंकि सी मेजर स्केल में जितना सारा नोट यूज़ होता है वो सब न्यूट्रल नोट है, मतलब इसमें कोई भी शार्प नोट या कोई भी फ्लैट नोट नहीं है। मतलब कीबोर्ड में जितना सारा व्हाइट कीज़ है, ब्लैक की को छोड़ के अगर आप प्ले करेंगे तो वो सी मेजर स्केल में ही बजेगा। तो सी से शुरू होता है इसका नोट, मतलब सी सा, डी हो गया रे, ई हो गया गा, एफ हो गया मा, जी हो गया पा, ए हो गया धा, बी नी, और फिर से सी, मतलब फिर से सा। तो सी मेजर स्केल में यही सात नोट यूज़ होता है दोस्तों। आ, ये जो आप देख रहे हैं यहाँ से, यहाँ से यहाँ तक जितना सारा नोट है ये सब सी मेजर स्केल का नोट है। ये सी और ये सी सेम है, इसीलिए हम इसको छोड़ रहे हैं। ये एट्थ नोट है, यहाँ तक सात नोट है, सात नोट सी मेजर स्केल का न्यूट्रल नोट है। तो सी मेजर स्केल में कॉर्ड को कैसे बनाया जाता है, कॉर्ड के लिए, किसी भी कॉर्ड के लिए दोस्तों तीन नोट यूज़ होता है, उसी मेजर स्केल का तीन नोट यूज़ होता है। और वो तीन नोट क्या है दोस्तों, ये फर्स्ट वाला नोट यूज़ होगा, ये फर्स्ट वाला नोट यूज़ होगा, उसके बाद ये थर्ड वाला नोट यूज़ होगा और उसके बाद फिफ्थ नोट यूज़ होगा।
मतलब one two three four five, C E G, ये हो गया फर्स्ट नोट, ये ये वन नोट है, ये सेकेंड नोट है दोस्तों, और ये थर्ड नोट है। तो इसी तीनों नोट को लेके सी मेजर स्केल का कॉर्ड शुरू होता है। तो ध्यान में रखिएगा, किसी भी मेजर स्केल में कॉर्ड बनाने के लिए कौन सा कौन सा कॉर्ड यूज होता है, फर्स्ट नोट, थर्ड नोट और फिफ्थ नोट, वन टू थ्री। ये फर्स्ट फिफ्थ, फर्स्ट थर्ड और फिफ्थ नोट को अगर आप यूज़ करेंगे तो वो मेजर स्केल का कॉर्ड बन जाता है। तो चलिए इसको बेहतरीन से समझने के लिए हम cakewalk में जाएंगे और cakewalk में जाकर समझेंगे सी मेजर स्केल को कैसे सी मेजर स्केल में कॉर्ड बनाया जाता है। तो चलिए हम लोग cakewalk को खोल लेते हैं। cakewalk खोलने के बाद ये अभी तक ये एम्प्टी प्रोजेक्ट है, इसमें कोई भी वीएसटी को मैंने इसमें लोड नहीं किया हूँ। तो चलिए एक वीएसटी, पियानो वीएसटी को कॉल कर लेते हैं और आज भी कॉल करेंगे कीजोन क्लासिक को। ये एक फ्री वीएसटी है दोस्तों, free piano vst है और बेहतरीन साउंड देता है पियानो का। ये आ गया है दोस्तों कीजोन क्लासिक। इसको थोड़ा यहाँ से बड़ा कर देंगे और यहाँ पर जाके उसका जो प्रीसेट्स है वो प्रीसेट्स को चेंज करेंगे। हम लोग यामाहा ग्रैंड पियानो रखेंगे। इसका जो piano roll है वो piano roll खोल लेंगे। piano roll खोलने के लिए क्या करना होगा दोस्तों, यहाँ पर किसी भी जगह पे आप लोग डबल क्लिक कर सकते हैं और piano roll खुल जाता है। और piano roll को बड़ा करने के लिए शिफ्ट दबा के डी को प्रेस करेंगे तो piano roll बड़ा हो जाएगा। और उससे पहले हम लोग यहाँ से इस प्रो चैनल को क्लोज कर देंगे और ये piano roll खुल गया है दोस्तों। अब देखिए यहाँ पर नोट का आपको नाम दिखाई देगा। ये सी में नोट का नाम देगा, C four, C five, C six. C में इसीलिए दिखाया जाता है दोस्तों, यहाँ पर डी ई एफ जी ये सब नहीं दिखाया जाता है। सी में ये इसका cakewalk में की का जो नाम है वो दिखाया जाता है, क्योंकि सी मेजर स्केल सबसे आसान स्केल है, इसमें कोई फ्लैट नोट और शार्प नोट यूज़ नहीं होता है। तो चलिए दोस्तों, मैंने क्या बताया था आप लोगों को कि सी मेजर स्केल में कॉर्ड बनाने के लिए तीन चीज़ का इस्तेमाल होता है। एक है सी नोट, ई नोट और जी नोट। तो चलिए ये तीनों नोट को हम ड्रॉ कर लेते हैं। सी फोर से हम स्टार्ट करेंगे और नोट को ड्रॉ करने के लिए आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इसको ड्रैग करेंगे, जितना तक आपका चाहिए उतना तक आप ड्रैग करेंगे। तो यहाँ तक ये ड्रैग हो गया। और नेक्स्ट टाइम में इसी लेंथ को ड्रैग करने के लिए आपको आ, क्लिक एंड ड्रैग नहीं करना होगा, आप सी उसके बाद ई डबल क्लिक करेंगे और जी में भी डबल क्लिक करेंगे तो सेम नोट और सेम लेंथ और सेम वेलोसिटी में ये ड्रॉ हो जाएगा। तो ये बन गया दोस्तों सी मेजर स्केल का पहला कॉर्ड, मतलब सी कॉर्ड। चलिए इसको प्ले करके सुनते हैं एक बार। अब आते हैं दोस्तों नेक्स्ट पार्ट में, जो कॉर्ड का प्रोग्रेशन होता है वो क्या है। उससे पहले दोस्तों एक चीज़ आपको बता देता हूँ, कॉर्ड को किसी भी Piano Roll में कॉर्ड को ड्रॉ करना सबसे आसान होता है। मैं फिर से आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर ये सी पहला वाला जो नोट है, फर्स्ट नोट को हम क्लिक करेंगे, यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे तो फर्स्ट नोट आ जाएगा। उसके बाद काउंट करेंगे। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ, मैं इसको बड़ा कर देता हूँ, वर्टिकल इसको बड़ा कर देंगे, इसको कर देते हैं, ये वर्टिकल इसको बड़ा कर दिया, इतना बड़ा भी नहीं चाहिए इतना। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर से हम काउंट करेंगे, कितना बार तक काउंट करेंगे। ये देखिए ये पहला नोट ये सफ़ेद में ग्रे कलर में है, उसके ऊपर ब्लैक, उसके ऊपर ग्रे, उसके ऊपर ब्लैक, उसके ऊपर ग्रे, उसके ऊपर ग्रे। मतलब ये ऑटोमेटिकली आप जब नोट ड्रॉ करेंगे तो इसमें ये हाईलाइट हो जाएगा। जितना सारा ग्रे कलर का आपका जो लाइन दिखाई देगा, ये लाइन वर्टिक हॉरिजॉन्टली जो लाइन आपको ग्रे कलर में दिखाई देगा वो सब उसी स्केल के हिसाब से सेट किया गया है। मतलब जितना सारा ग्रे लाइन है सी मेजर स्केल में वही नोट यूज़ होगा। तो यहाँ से हम काउंट करेंगे, क्या काउंट करेंगे, एक, यहाँ से एक दो तीन चार, मतलब इसी इसको छोड़ के हम नेक्स्ट जो फोर्थ नोट होगा वो चार तक हम जाएंगे काउंट करके, एक दो तीन चार। तो यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो ये देखिए ऑटोमेटिकली ये ई आ गया है दोस्तों। और यहाँ से इसको छोड़ के तीन नोट काउंट करेंगे, एक दो तीन, इसको डबल क्लिक कर देंगे तो मतलब वन, उसको छोड़ के फोर और उसको छोड़ के थर्ड, ये काउंट करेंगे तो देखिए दोस्तों ये सी ई जी ही आ गया है। मतलब ये देखिए यहाँ पर भी सी ई जी था, सी ई जी, और यहाँ पर भी सी ई जी है। तो किसी भी मेजर स्केल को ड्रॉ करने के लिए आपको क्या करना होगा, फर्स्ट नोट उसको छोड़ के एक दो तीन फोर्थ नोट में ड्रॉ करना पड़ेगा, फिर फोर्थ नोट को छोड़ के एक दो नेक्स्ट तीन जो नोट आएगा उसको उस पर आपको ड्रॉ करना होगा उस लाइन पे, तो आपका मेजर स्केल का कॉर्ड बन जाएगा। अब देखिए दोस्तों सी मेजर स्केल के साथ कौन सा कौन सा कॉर्ड का जो प्रोग्रेशन होता है वो क्या क्या होता है वो आज हम आपको दिखा देते हैं। फिर से इसको खोलेंगे और इसको देखिए ये जो मेजर स्केल है, सी मेजर स्केल है, सी मेजर स्केल में कौन सा कौन सा कॉर्ड आपका यूज़ होगा, मतलब कॉर्ड का जो सीक्वेंस होगा, कॉर्ड का जो प्रोग्रेशन होगा, उसमें क्या क्या नोट यूज़ होता है। देखिए ये सी नोट तो यूज़ होगा ही, मतलब सी स्केल से, मतलब सी का जो सी कॉर्ड है वो यूज़ होगा। उसके साथ कॉर्ड यूज़ होगा वन टू थ्री फोर, ये फोर्थ वाला नोट यूज़ होगा, मतलब सी एफ, उसके बाद फिफ्थ, सी एफ जी और एक सिक्स्थ नोट माइनर में यूज होगा, ये माइनर में आएगा, ये माइनर में आएगा। तो ये मेजर, ये मेजर, ये भी मेजर और सिक्स्थ वाला जो नोट है वो माइनर में आएगा, क्योंकि सी का रिलेटिव माइनर होता है ए। किसी भी मेजर स्केल का जो सिक्स्थ नोट होता है वो इसी का रिलेटिव माइनर कॉर्ड माना जाता है। तो सी मेजर स्केल में कौन सा कौन सा कॉर्ड होगा दोस्तों? सी, एफ, जी और ए। तो ये ध्यान में रखते हुए हम लोग cakewalk में फिर से चला जाएंगे और यहाँ पर देखिए, इसको छोटा कर देंगे, अभी इतना बड़ा नहीं चाहिए, आप लोग समझ गए होंगे मैंने जो समझाना चाहता था। अब देखिए इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। डिलीट करने के लिए किसी भी नोट को आप राइट क्लिक करके ड्रैग करेंगे तो वो सिलेक्ट हो जाएगा, उसके बाद डिलीट की प्रेस करेंगे तो वो डिलीट हो जाएगा। अब सी के साथ कौन सा कॉर्ड आएगा दोस्तों? नेक्स्ट कॉर्ड आएगा एफ, मतलब ये वाला एफ, ये वाला कॉर्ड आएगा। तो एफ कहाँ है? इसका नीचे। अब जब जाएंगे तो उसका, अब जहाँ पर भी माउस को लेके जाएंगे वहाँ पर देखिए उसका की का सिंबल इधर उठ, मतलब आपको दिखाई देगा वो कौन सा वाला नोट है। ये देखिए ये ऊपर गया तो इस पे, इसमें ब्लैक, ये जो ब्लैक है इसमें आपका नोट का नाम दिखाई देगा एफ शार्प थ्री, नीचे एफ थ्री, ये जी थ्री, ये जी शार्प थ्री और ये ए थ्री, मतलब आपका नोट इसमें आपका दिखाई देगा कौन सा वाला नोट में आप है प्रेजेंट। तो इसके बाद मुझे एफ चाहिए, ये एफ है, यहाँ पर आएंगे दोस्तों, यहाँ पर एक कॉर्ड को हम ड्रॉ करेंगे। जैसे तो ये मेजर कॉर्ड है, मेजर कॉर्ड बनाने का आसान तरीका मैंने आपको बता दिया। यहाँ से काउंट करेंगे फोर्थ नोट तक, एक दो तीन चार, ये यहाँ पर, और यहाँ से तीन, एक दो तीन। अब इसके साथ आएगा जी, मतलब सी एफ जी, ये जी नोट है दोस्तों। यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे क्योंकि एक दो तीन चार है और एक दो तीन यहाँ पर। फिर से दोस्तों यहाँ पर हम सी को ड्रॉ कर देंगे, एक तो अब इसको प्ले करके सुनते हैं दोस्तों, इसका साउंड कैसा आया है। डब्लू दबा के प्ले हेड को सामने लाएंगे और यहाँ से इसको स्पेस बार दबा के प्ले कर देंगे। बेस का साउंड बहुत ज़्यादा आ रहा है, इसीलिए दोस्तों हम क्या करेंगे, नोट तो यही यूज़ होगा, मतलब सी नोट में सी ई जी ही लगेगा और एफ नोट में एफ ए सी यूज़ होगा और जी नोट में जी बी डी, ये तीनों ही नोट यूज़ होगा। तो क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर एफ नोट जो है ये बहुत बेस का नोट है, हमको इतना बेस नहीं चाहिए। तो हम क्या करेंगे, सिंपली इस नोट को सिलेक्ट करेंगे और कंट्रोल दबा के न्यूमेरिक कीबोर्ड में जो एट नोट है, मतलब जिसमें अप एरो दिया हुआ रहता है, अप एरो का एक सिंबल और उसके साथ एट लिखा होता है न्यूमेरिक की में, उसको प्रेस करेंगे तो ये वन ऑक्टेव अप हो जाएगा। कंट्रोल पे प्रेस किया और न्यूमेरिक कीबोर्ड में एट प्रेस प्रेस किया तो ये देखिए नीचे का जो एफ है वो ऊपर चला गया है। जी को भी सेम करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे और कंट्रोल दबा के ये चला गया है दोस्तों एफ, मतलब ये एफ नीचे था, मैंने वन ऑक्टेव उसको ऊपर लेके चला गया हूँ और ये एफ इधर आ गया है। तो इसका जो नोट है ये वाला थोड़ा ट्रिपल का साउंड है, ये मिलेगा मुझे। तो चलिए अब इसको देखते हैं, सुनते हैं। अभी भी थोड़ा बेस का साउंड है। हम क्या करेंगे दोस्तों, इस नोट को भी सिलेक्ट करेंगे और इस नोट को भी सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करके कंट्रोल की दबा के फिर से की प्रेस करेंगे तो इसको ऊपर लेके चले जाएंगे। अब देखिए आप सुनते हैं। इस ए को भी हम ऊपर लेके चले जाते हैं। हम्म। अब इसका साउंड थोड़ा बहुत ठीक ठाक सुनाई देगा दोस्तों, क्योंकि बेस का साउंड बहुत ज़्यादा आ गया था। तो आप लोगों ने दोस्तों देख लिया कैसे कॉर्ड को ऊपर नीचे करके हम लोग अच्छे साउंड कर सकते हैं। अगर इसके साथ आपको एक बेस नोट चाहिए, आप यहाँ पर एक बेस यूज़ कर सकते हैं। अब सी के साथ मैं ये सी थ्री का एक बेस यूज़ करूँगा। सी थ्री का ऑलरेडी एक बेस है, इसके साथ मैं ई का एक बेस यूज़ कर सकता हूँ। ई का एक बेस यूज़ कर दिया और एफ का एक बेस इधर यूज़ कर सकता हूँ मैं, और जी का एक बेस इधर यूज़ कर सकता हूँ, और इसमें भी हम ई का एक बेस यूज़ कर सकते हैं। तो इसका साउंड बहुत बढ़िया से आएगा। डब, डबल क्लिक, डब्लू की प्रेस करके प्ले हेड को सामने, उसके बाद प्ले।
इसके साथ हम क्या कर सकते हैं, और एक नोट इस पर सी को हम ऊपर लगा सकते हैं तो बहुत अच्छा सुनाई देगा। यहाँ पर से हम एक सी को इधर लगा दिया, इस ए को एक ऊपर ले सकते हैं, एफ डी ई एफ, इस एफ को एक ऊपर लगा दिया, इस जी को एक ऊपर लगा सकते हैं हम। अब देखिए इसका साउंड सुन सुन लेते हैं कैसा आया। सी यहाँ पर जी को एक ऊपर लगा लेते हैं। तो आप लोगों ने समझ लिया दोस्तों, मतलब यह यूज़ तो हुआ है तीन ही नोट। देखिए सी कॉर्ड में क्या क्या बोला था मैंने, सी कॉर्ड में यूज़ होगा सी ई जी। ये देखिए सी ई जी के अंदर ये ई, ये सी, ये ई, ये जी, ये सी, फिर से जी, मतलब वही तीनों को इधर उधर करके कभी ई को ऊपर लेके गया, कभी नीचे को लेके आया, या फिर दोनों दो ई लगा दिया, दो जी लगा दिया। ऐसे हम लोग कॉर्ड को इस्तेमाल करते हैं, यूज़ करते हैं, कॉर्ड को बनाते हैं। सभी कॉर्ड को ऐसे हम एक एक करके सीक्वेंस में डालते जाएंगे तो ये अच्छा सा एक कॉर्ड का जो प्रोग्रेशन है वो बनता जाएगा। और कॉर्ड प्रोग्रेशन के ऊपर मैं बहुत ही जल्द बहुत सारा मेजर स्केल के ऊपर, मतलब जितना जितना C E D F G, मतलब बहुत सारा मेजर स्केल के ऊपर मैं जो कॉर्ड का प्रोग्रेशन होता है वो एक ब्रीफली ट्यूटोरियल में लाने वाला हूँ जल्दी। तो जुड़े रहिए मेरे चैनल से, और अभी तक जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो वो लोग जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि मेरा अपलोड किया हुआ वीडियो का नोटिफिकेशन बहुत जल्द आप लोगों के पास पहुंच जाए। तो दोस्तों आप लोगों ने देख लिया कैसे कॉर्ड का प्रोग्रेशन को, कैसे कॉर्ड को Piano Roll के अंदर तैयार किया जाता है। तो चलिए यहाँ से Piano Roll को हम इसको काट देंगे, कंसोल व्यू को भी काट देंगे, और यहाँ पर देखिए ये मतलब यहाँ पर एक ये आ गया। अब इसको छोटा कर देंगे और इसको क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद कंट्रोल दबा के अगर इसको हम प्रेस करेंगे तो ये देखिए ये कॉपी हो जाता है। फिर से इसको पहले से हम सुनते हैं कैसा बना। आप लोग एक काम कर सकते हैं, यहाँ पर से ये कॉर्ड बहुत नीचे है दोस्तों, हम लोग क्या करेंगे, इसको क्लिक करेंगे, एक को सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल ए दबा के सबको सिलेक्ट कर देंगे और कंट्रोल दबा के अप एट की को प्रेस करेंगे तो ये पूरा ऑक्टेट ऊपर चला जाएगा। अब सुनते हैं दोस्तों इसको कैसा फील देता है। ये देखिए इसमें चेंज करेंगे तो इसमें भी चेंज हो गया जो कॉपी किया था।
मतलब दोस्तों क्या हुआ इधर, सी फोर से कॉर्ड को बनाए थे, अब सी फाइव से ये बन गया है, मतलब पूरा एक ऑक्टेव ऊपर चला आया है दोस्तों। अब इसके साथ आप ये क्या करेंगे, इस नोट को आप शिफ्ट दबा के इसको रहने देते हैं। हम्म, इस जी को हम डिलीट कर देंगे, इस यहाँ पर से एक जी मतलब यहाँ पर एक सी फोर ले लेंगे। हर बेस में एक नोट ले लेते हैं। अभी इस एफ को, एफ फाइव को एफ फोर में है और ये सी को रहने देते। अब सुनते हैं एक बार, यहाँ पर एक एफ बेस आ जाएगा तो मज़ा आ जाएगा दोस्तों। वाह, मस्त साउंड देता है। अब जी कॉर्ड के साथ, अब ई। अब सुनिए दोस्तों, इसका जो मेलोडी है वही चेंज हो गया है, इसका जो फील है वो चेंज हो गया है। ये थोड़ा इधर हो गया। अब सुनिए, यहाँ पर एक जी को दे देते हैं। अब सुनिए, इसमें बहुत सारा जान है इस तरफ का कॉर्ड में, क्योंकि इसमें हमने बेस लाइन को थोड़ा दो चार बेस लाइन को ड्रॉ कर दिया और इधर ये बेस लाइन नहीं है, तो अंतर देखिए दोस्तों साउंड कैसा चेंज हो रहा है। बहुत सारा बेस है, विदाउट बेस। तो आप लोगों ने देख लिया दोस्तों बेस का कितना प्रायोरिटी है किसी भी नोट के साथ, खास करके कॉर्ड आप जब बनाएंगे, कॉर्ड का जो प्रोग्रेशन डिज़ाइन करेंगे तब उसमें बेस लाइन का बहुत ही महत्व रहता है। तो इसलिए आप लोग हमेशा ध्यान में रखिएगा कैसे बेस के साथ अपना कॉर्ड को यूज़ कर सकते हैं, कौन सा कौन सा बेस लाइन हमेशा सी कॉर्ड में मतलब सी ही बेस होगा ऐसा भी कुछ नहीं होता है, आप जी को भी बेस में रख सकते हैं या फिर ई नोट को भी बेस में रख सकते हैं। उसी तरह एफ नोट, अगर एफ कॉर्ड शुरू होगा तो एफ ए सी ये तीनों नोट यूज़ होता है एफ कॉर्ड में।
तो एफ़ को बेस में हमेशा रखना नहीं है, कभी-कभी सी को भी बेस में आप रख सकते हैं या फिर ए नोट को भी बेस के हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। आपको सुन के देखना होगा कौन सा वाला साउंड अच्छा दे रहा है, आपका जो गाना बन रहा है उसी के मूड के ऊपर और उसके फील के ऊपर। तो ये जो म्यूज़िक है ना दोस्तों, ये बहुत ही क्रिएटिव चीज़ होता है। आपका सोच के हिसाब से आप क्या सोच रहे हैं, आपका फील क्या हो रहा है, गाने का मूड कैसा बन रहा है, इसके हिसाब से आप कुछ भी कर सकते हैं म्यूज़िक में। ये पूरा आपके ऊपर डिपेंडेंट है। हाँ, कुछ रूल्स तो ऑब्वियसली कुछ रूल्स है, इस रूल्स को आपको फॉलो करना होगा। अगर उस रूल को फॉलो नहीं करेंगे तो आप जल्दी से जल्दी सीख नहीं पाएंगे। लेकिन रूल्स को तोड़ना भी एक नियम होता है दोस्तों। आप कितनी खूबसूरत तरीके से रूल्स को तोड़ सकते हैं अपने गाने में, वो भी एक क्रिएटिविटी है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। कॉर्ड के ऊपर बहुत ही छोटा ट्यूटोरियल था ये, बहुत ही मत-, छोटा मतलब ट्यूटोरियल थोड़ा बहुत लेंदी हो गया है, लेकिन जो कॉन्सेप्ट था ये बहुत छोटा कॉन्सेप्ट था। इसके ऊपर ब्रीफ ट्यूटोरियल मैं लाने वाला हूँ। आप लोग जुड़े रहिए मेरे इस चैनल से और मेरे वीडियो को देखते रहिए। दोस्तों लोगों में अपना ये वीडियो शेयर कीजिए, मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आप लोगों के सपोर्ट के बिना मेरा चैनल कुछ काम का नहीं है। तो मुलाकात होगा दोस्तों दूसरे एक वीडियो में दूसरे एक ट्यूटोरियल के साथ। तब तक के लिए गुड बाय। सब लोग अच्छे से रहिएगा, सब लोग खुश रहिएगा। Thank you.